फ्लोरास किचन के मंगलवार के शो में आप सबका एक बर फिर से स्वागत है फ्रेंस जैसे कि मैंने आपके साथ आगे की वीडियो में शेर किया था कि मैं यूनिक तरीका एक मुखवास आपके साथ शेर करूंगी तो आपका भी इतना बढ़िया और क्रिस्पी गुटली का मुखवास बन जाएगा और ये गुटली का मुखवास है आप जब चाहो तब आप फ्राई कर सकते हो फ्राई करने के बाद आप यूज़ कर सकते हो आप एक साथ फ्राई करके रखोगे तो आपका मुखवा सिल सकता है उसे के साथ में दातों के मसूडों को मजबूत करने वाला एक पावडर भी इसके साथ शेयर कर रही हूँ तो वीडियो को एंड तक जरूर देखेगा आपको बहुत ही पसंद आने वाला है तो सबसे पहले मैंने गुटली है उसको तीन दिन पानी में जैसे वाश किया था वैसे वाश करके रख दिया था तीन दिन के बाद ये सारी गुटली है आप इस तरह से कट कर सकते हो तो इसको छोटे-छोटे टुकडों में कट करनी है तो इस तरह से मैं कट करके आपको दिखा रही हूँ, आप चाहो तो ऐसे भी कर सकते हो, आप चाहो तो चौपर का यूज भी कर सकते हो, इस तरह से आप चौप भी कर सकते हो, ताकि आपका काम है, वो आसान हो जाए, इसलिए मैं आपके साथ दोनों तरीका शेयर कर रही हूँ आप चाहो तो इसको कद्दू कस भी कर सकते हैं जैसे आगे के वीडियो में मैंने किया था कद्दू कस वैसे भी कर सकते हैं पर ये तरीका बहतर है कि आप चोटे-चोटे चॉप करके रखतें क्योंकि आसानी से दो दिन में ये गुटली सूख जाएगी तो ये सारी गुटली हमारी ready हो चुकी है मैंने chop कर लिया है fine chop करके इसको निकाल दूँगी एक plate में एक plate में निकालने के बाद ये सब ready हो जाएगी तो बाकी की गुटली भी इस तरह से मैंने cut कर ली है आप देख सकते हैं बहुत चोटे चोटे piece में मैंने cut कर ली है अब आगे की process भी मैं आपके साथ share कर रही हूँ तो यहां पर मैंने plastic पिछा दिया और सारी गुटली अलग कर दी है ताकि वो अच्छे से सूख जाए दो दिन की बाद मेरी गुटली है अच्छी तरह से सूख चुकी है काफी crunch आ गया है इसमें और इसका color भी change हो गया है अब सारी गुटली को हम mix about में डालेंगे थोड़ी थोड़ी portion में डालेंगे ताकि पीसने में आसानी रहे तो यह थोड़े थोड़े portion में मैंने पीस ली है और इसका fine powder बना दिया है तो यहाँ पर मेरा सारा fine powder ready हो चुका है आपकी process है वो ध्यान से देखेगा यहाँ पर मैं एक छलनी ले रही हूं छलनी में थोड़ा थोड़ा powder डाल रही हूं गुटली का और इस तरह से इसको चान लेना है ताकि वो proper छन जाए और extra है वो फिर से हम mixi bowl में डालके फिर से पीस लेंगे तो friends इस तरह से सारा fine powder है हमारा ready हो चुका है और बाकी का जो हमारा बच्चा है वो हम फिर से पीस लेंगे और फिर से यही process से हम इसको चान लेंगे तो यही process से हम चान के इसको ready कर देंगे क्योंकि आगे की process है वो आपने कभी देखे भी नहीं होगी कि इस तरह से आप खीचू भी बना सकते है तो friends यह extra है वो उसको निकाल देना है अब हमारे पास एक तम fine powder ready हो चुका है तो यहाँ पर हमारा fine powder है वो ready हो चुका है अब इसमें से थोड़ा सा हम एक कटोरी जितना या आधी कटोरी जितना powder निकाल देंगे उसका यूज भी मैं आपको दिखाऊंगी कि मैंने इसको किस तरह से यूज किया है यह बहुत ही आपको फाइदा करने वाला है जो मैंने अलग कटोरी में निकाला है तो फ्रंस यहाँ पर मैंने एक भगोना लिया है और उसके अंदर में 3-3.5 गलास इतना पानी एड़ करूँगी और इसको उबालने रखोंगी गैस के उपर इसका धकन हम धक देंगे ताकि आसानी से उबल जाए तो यहाँ पर हम खीचू बनाने के लिए जो सोडा खार यूज करते हैं वो वाला करना है दो चमच और उसी के साथ हम स्वाद अनुसा नमक भी डाल देंगे एक से डेट चमच इतना तो यहाँ पर हमारा पानी खौल गया है जो हमने सोडा खार रखा था और नमक रखा था वो दोनों एड कर देंगे क्योंकि पानी हमारा अच्छी तरह से उबाल आ चुका है तो इसको इस तरह से बेलन की सहायता से आप चलाए तो आपको आसानी रहेगी क्योंकि पावडर भी हम डालेंगे तो इसको mix करने में आपको उसानी रहेगी आप देखेंगे थोड़ी देर में इसका color जो है टेंज हो जाएगा क्योंकि हमने इसमें खीचू का खा रहा है वो डाला है यह हमारा उबल चुका है इसमें color भी चेंज हो चुका है अब अच्छी तरह से उबाल आगया है तो हम फ्ल और इस तरह से मैंने सारा गुटली का powder है, इसमेढर कर दिया है, तो ये बहुत ही गरम है हमारा भगोना, तो इसको पकड़े अच्छी तरह से तके आपके हाथ नह जले और इसको अच्छी तरह से mix कर ले इस तरह से, ताकि वो आसानी से पानी के साथ मिक्स हो जाए तो friends यह हमारा मिक्स हो चुका है अब slow gas पर ही इस तरह से चलाते रहेंगे 5 या 7 मिनिट में आपका इस तरह का एकदम heavy texture ready हो जाएगा तो यह हमारा खीचू बनाने की process जो है आधी complete हो चुकी है अब हम क्या करेंगे जाली वाला एक कटोरा लिया है मैंने इस तरह से आपको तेल लगा देना है ताकि खीचू आसानी से हम निकाल भी पाए और चिपके भी नहीं तो यह हम पकने के बाद बहुत चिपचिपा सा हो जाता है तो आपको कोई चीज साथ में लेनी है उसकी health से आप निकाल सकते है तो इस तरह से भी आप निकाल सकते है और खीचू जो है अलग निकाल सकते है इस तरह से तो यहां पर मैंने सारा खीचू जो है निकाल दिया है और जो भगोने में बनाया था उसे के अंदर थोड़ा सा पानी अड़ कर दिया है क्योंकि हम इसको बॉयल करने वाले है आप चाहो तो स्टीमर में भी कर सकते हो पर मैंने कम बरतन हमारे यूज हो इसलिए मैंने इसी में उबालने रख दिया है ताकि स्टीम अच्छी तरह से पहुँच जाए तो ये देखिए 7-8 मिनिट में हमारा खीचू बनके रड़ी हो चुका है इसको थोड़ा सा हम थंड़ा होने देंगे थंड़ा होने के बाद हम संचे में ये वाली जारी लगाएंगे स्टार वाली और उसके अंदर हम थोड़ा सा ग्रीज करके ये जो पोशन है, चमत से लेके थोड़ा-थोड़ा करके इसके अंदर भर लेंगे और इसको ग्रीज करना बहुत जरूर है ग्रीज करने के बाद ही आप इसका यूज करे ताकि वो अच्छी तरह से निकल जाए और हमारा वेस्टेज भी थोड़ा कम निकले तो यहां हमारा संचा भर चुका है आप इसकी हम स्टीक निकालेंगे और संचे का यूज करके इस तरह से लंबी-लंबी स्टीक लगा देंगे तो फ्रेंट नीचे मैंने प्लास्टिक पिछाया है प्लास्टिक के उप तो फ्रेंट यह हमारी रेडी हो चुकी है सारी स्टीक हमने रेडी कर दी है यह न दो-तिन घंटे में आसानी से सूख जाती है तो जैसे ही थोड़ी सूख जाए तुरंत ही आप इसका कट लगा दे वो कैसे लगाना है वो भी देख लिजे तो इस तरह से आपको गीला-गील और इसको इस तरह से प्लास्टिक पे खुला बिचा दे ताकि आसानी से सूख जाए तो फ्रेंस यहां पर मैंने धूप लगा दी हो आप देख सकते हैं बहुत बढ़िया सा हमारा गुटली का मुखवास है वो आकरी स्टेश पर आ गया है तो फ्रेंस आगे मैंने कटोरी मे पावडर निकाल दिया था जैसे कि आपने देखा था वो पावडर के अंदर हम एड़ कर देंगे नमक तो यहां पर मैं देर से दो टेबल स्पून जितना नमक एड़ कर दूंगी और इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे तो फ्रेंस इसका भी बहुत फाइदा है कि इस बहुत हेल्दी रहे आपके मसूडे है वो भी हेल्दी रहेंगे तो फ्रेंस यह आखरी हमारा स्टेज है जिसमें हम फ्राइ करेंगे तो यहां हमने तेल चड़ा दिया है गरम हो चुका है अब इसके अंदर गुटली का मुखवास हम फ्राइद करेंगे अभी जैसे कहने बहुत ही गजब की लगती है यह गुटली का मुखवास तो फ्रेंस हैना एकदम यूनिक और एकदम नया तरीका आखरी में हम इसके अंदर सेंदा नमक डालेंगे या तो फिर काला नमक डाल सकते है और इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे ताकि गरम-गरम में आप भरके स्टोर कर लें आप जब भी सुबह में या शाब को जब भी टाइम मिले तब आप इससे दंथ बंचन करें आपकी मसूड़े स्वस्त रहेंगे और यह यूनिक सा गुटली का मुखवास आपको कैसे लगा मुझे कमेंट करके जरूर बताना अगर अच्छा लगा तो आप मेरे से कनेक्ट हो सको और आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल जाए थैंक्स पर वाचिंग